हेलो फ्रेंड इस तेवार इस तरीके से सकरपारे जरूर बनाएगा बनाना बिलकुल आसान है बनाने की रेसेपी बिलकुल सरल है तेक बार आप बनाके जरूर ट्राई किजेगा और इस तरीके के सकरपारे बहुत ही टेश्टी लगते हैं तेक बार जरूर ट्राई किजेगा तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ कि बनाना कितना आसान है इसकी रेसेपी दिखाती हूँ आपको इसके लिए मैंने ये एक कटोरी मेदा लिया है अब इसमें हम घी डालेंगे घी कम से कम 2-3 चमश डालना है फिर इसे अच्छे से मेदे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा कम लगे तो ओर डाल सकते हैं अच्छे से मिक्स करना है उसके बाद देखो मैं आपको दिखाती हूँ कि अच्छे से मिक्स करके देखो इसकी आटे की मुठी बन रही मेदे की मुठी बन रही है तो इस तरक eh इस तरीके से आपको भी घी डालना ही ताकि अच्छे से थोड़ा सा ये हो जाए इसके मुठी बननी चाहिए अब हम थोड़ा सा गुनगुना पानी लेंगे और उससे ये आठा गूतेंगे आठा गूत के अच्छे से रखेंगे आठा ज्यादा गाड़ा भी नहीं रखना है और ज्यादा पतला भी नहीं रखना है आठे को पास से दस मिनिट के लिए रख देंगे हम अब हम सकर पारे बनाना श्टार्ट करते हैं अब हम इसे अच्छे से बेल लेंगे आप चाहो तो नीचे गी लगा सकते हो मैंने गी भी नहीं लगाया है आठे अच्छे से लगा के रखेंगे तो घी भी लगाने की जर्वत नहीं पड़ेगी अब इसे अच्छे से बेल लेंगे ज्यादा पतला नहीं बेलना है और फिर इसे हम कट कर लेंगे अच्छे से आप जैसा सेप चाहो वैसे सेप में काट सकते हूं मैं थोड़े लंबे सेप में काट हूंगी आपको लगे तो चोकर सेप में भी काट सकते हूं लंबे सेप में ज्याद अच्छे लगते हैं मैं आपको पास से भी दिखाती हूं देखो कितने अच्छे से इनका सेव दिख रहा है और थोड़े मोटे ही रखने हैं ज्यादा भी मोटा नहीं रखना है इतने मोटे रखने हैं अब इस तरह के मैंने सारे सकरपारे कट करके रख लिये हैं अब हम इने फ्राइ करेंगे तेल को पहले मैंने अच्छे से गरम कर लिया है फिर जब हम इने फ्राइ करेंगे जब गेस की प्लेम एकदम लो रखनी है अब धीरे-धीरे करके सारे सकरपारे हम इसमें डाल देंगे एक बार में आ जाए तो एक बार में डालिये नहीं तो दो बार में कीजिए ऐसे धीरे-धीरे करके सारे सकरपारे इसमें डाल देंगे इसके बाद जो भी ये सकर पारे हैं इनको एकदम लो फ्लेम पे ही इने फ्राइ करना है ताकि ये अंदर तक अच्छे से फ्राइ हो जाए गेस की फ्लेम आप कभी हाई या मीडियम करोगे ति ये अंदर कच्छे रह जाएंगे लोही रखनी है तो आप देख सकते हो ये अच्छे से फ्राइ हो गए हैं अब सारे शकर्पारी हम निकाल लेंगे कैंद हम ने कर टौरी मेदा लिया था उसह साब से इसे दो बार इस तरीके में फ्राए कर रहे हैं next अब य 보통 कर लेंगे तो मैं दिखाती हूं आपको कि मैंने प्राए कर तो कितने अच्छे से फ्राई हो गये और एकदम देखो अंदर भी अच्छे हैं ये एकदम हम लो फ्लेंप पे अच्छे से फ्राई करते हैं तो ये अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और एकदम खसता रहेंगे नई तो ये अंदर कच्चे रह जाएंगे इस तरह किस हमने सारे सकर पारे फ्राय कर लेंगे जिस कटोरी से हमने एक कटोरी मेदा लिया था उसी कटोरी से आधी कटोरी सकर लेनी है अब सकर डूब जाए इतना पानी डालना है अब सकर की हम चाशनी बनाएंगे तो इसे लगातार चलाते रहना है गेस की प्लेम हाप हाई रख सकते हो लगातार चलाते रहना है अब इसमें जाक आ गया है थोड़ी देर और चलाते रहेंगे उसके बाद हम ये सकर पारे सारे सकर पारे इसमें डाल देंगे ज्यादा देन नहीं सकर को होना है थोड़ी चासनी मोटी हो जए उसके बाद सारे सकर पारे डाल देने हैं वापस सकर नहीं बनने लग जाए उसके पहले ही हमें डालना है सकर पारे डालने के बाद गेस की फ्लेम हमें एकदम लो कर लेनी है उसके बाद लगातार चलाते रहना है ताकि जैसे सकर वापस सकर बनने लगेगी तो सारे हमारे जो सकर पारे हैं इनमें अच्छे से चिपक जाएगी और एकदम लोग फ्लेम पे करेंगे तो हमारी जो सकर की चास्नी है वो थोड़ी अंदर तक सकर पारों में जाएगी इस प्रकार हम चलाते रहेंगे तो आप देख सकते हो धीरे धीरे हमारी जो भी सकर की चास्नी थी वो सारी सकर पारों में अच्छे से लग गई है तो आप देख सकते कितने अच्छे से हमारे सकरपारे बनके तैयार हुए है मैं और आपको पास से दिखाती हूँ तो देखो आप देख सकते हो मैं और एक तोड़ के भी दिखाती हूँ तो आप देख सकते कितने अच्छे और खस्ता बने है तो एक बार आप इस तरीके से सकरपारे बना के जरू ट्राइ किजेगा बनाना बिल्कुल सरल है तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक कीजे, सेर कीजे और हमारे चैनल को सस्क्राइक कीजे थैंक्यू फोर वाचिंग